So now we will see purpose of a portfolio. भाई हम बनाते क्यों हैं Portfolio? पहली बात तो ये है कि फोकस ऑन चेंज, हम देखना चाहते हैं कि शुरू से लेके आखिर तक हमारा बच्चा जो है उसके अंदर क्या-क्या तब्दीलियाँ आई थी वक्त के साथ साथ। फोकस ऑन इंडिविजुअलाइज्ड इंस्ट्रक्शन, चूँकि हर किसी का Portfolio अलग है तो उसकी अपनी इंडिविजुअल परफॉर्मेंस है और उस परफॉर्मेंस के बेस पे हमने उनको इंडिविजुअलाइज्ड इंस्ट्रक्शन भी दी थी, यानी जिसको जहाँ जिस चीज़ की ज़रूरत थी हमने उसको वो बताया और हमने उसकी वो डिफ़िकल्टी जो है वो रिमूव की। सो, ये हमारी इंडिविजुअल एफर्ट्स जो हैं उसको भी सामने रखती है। The records of children's learning processes and curriculum products contained in portfolios. अब चूँकि वो सारी प्रोग्रेस जो बच्चे ने की है या जो उस्ताद की तरफ से उसके ऊपर की गई एफर्ट है, वो सब के सब हमारे पास एक रिकॉर्ड की शक्ल में मौजूद हैं, इसलिए हम इसको कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी कोई इससे डेटाबेस तैयार कर सकते हैं, जैसे पेरेंट्स के साथ या एक्सटर्नल जो अथॉरिटीज़ हैं उनके साथ। Focus on curriculum and using activities that reflect what the child actually does in the curriculum. तो अब हमें ये भी पता चल गया है कि जो करिकुलम हमने बनाया, चूँकि वो थ्रू आउट एक लॉन्ग टर्म एक्टिविटी होती है, और हमने आपसे अर्ज़ किया था कि जितनी भी एक्टिविटीज़ स्कूल के अंदर हो रही हैं या स्कूल के बाहर हो रही हैं, जिनको आपका इदारा एडमिनिस्टर कर रहा है वो करिकुलम है। जब हम करिकुलम को इस तरह से डिफाइन करते हैं तो हमारे पास एक सेट लर्निंग आउटकम्स भी होते हैं कि इसके बाद बच्चे किस चीज़ के काबिल हो जाएंगे। तो उनके Portfolio हमें ये बताते हैं कि कहाँ तक हमारे जो ऑब्जेक्टिव थे वो पूरे हुए। So focus on teacher and child reflection. देखिए, जैसे मैंने अर्ज़ किया, बच्चे की प्रोग्रेस भी उसके अंदर मौजूद होती है और उस्ताद की प्रोग्रेस भी, उस्ताद कहाँ तक उसको सिखाने में कामयाब था, तो वो ये रिफ्लेक्ट कर सकता है कि अगर मेरे बच्चे ने फ़लाँ काम तो अच्छा कर लिया, ड्राइंग तो बहुत अच्छी कर लेता है, लेकिन वो एकेडमिक्स में पीछे है, तो वो अपनी डेफिशिएंसीज को खुद भी आइडेंटिफाई कर सकता है। Both teachers and children participate in the process of collecting information that is to be included in portfolios. तो अब दोनों ने आपस में अपना अपना कोशिश करनी है, बच्चे ने अपनी परफॉर्मेंस देनी है, उस्ताद ने अपनी कारकर्दगी को देखना है कि मैं कहाँ पे बच्चे की मदद करने में नाकाम रहा या कहाँ मेरी इनपुट जो है वो डेफिशिएंट थी कि अगर मैं कुछ और चीज़ें उसको बता देता तो वो और ज़्यादा बेहतर हो जाता, या कुछ चीज़ों की तरफ हम तवज्जो नहीं दे पाए, या इस ख़ास बच्चे के अंदर कुछ मसाइल थे जिनको आप हल कर पाए या नहीं। Focus on sharing information with others. तो चूँकि एक जैसा हमने अर्ज़ किया कि एक रिकॉर्डेड इंफॉर्मेशन है, इसको इदारे के साथ और इदारे के बाहर के लोगों के साथ शेयर किया जा सकता है और वो एविडेंस है। So when curriculum activities and materials are used as the basis of evidence used to assess children, they provide concrete and meaningful information.
तो एक तो सबूत है, वो कंक्रीट इंफॉर्मेशन है, दूसरा वो मीनिंगफुल भी है। आपकी कारकर्दगी को बिल्कुल एग्जैक्टली वो बताता है कहाँ कहाँ पे बच्चे ने प्रोग्रेस की, किस रफ्तार से की, और जो फाइनल टारगेट थे कहाँ तक अचीव हुए, टीचर का उसमें क्या रोल था और टीचर उसको किस तरह से देख के अपनी इस्लाह कर सकता है।